Hi, myself Parikh here. So welcome to the new video. और यार आज की वीडियो काफी खास है क्योंकि आज की वीडियो में एक बहुत ही क्रिटिकल प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले हैं। कौन सी प्रॉब्लम? कि यार ये जो dsa है, Development है और ये जो हमारा College या ऑफिस चलता रहता है, इनको एक साथ मैनेज कैसे करें, कैसे अपने घंटों को डिस्ट्रीब्यूट करें कि तीनों चीजें बहुत अच्छे से मैनेज हो पाए। और मैं उसका बहुत ही पर्सनलाइज सोल्यूशन लाया हूँ क्योंकि मैंने अपने College के टाइम पे College में भी अच्छी सीजीपीए मेंटेन करी थी, अमेज़न जैसी कंपनी में निकाली थी और Development में भी बहुत सारा काम करा था, एक खुद का स्टार्टअप भी करा था College में। तो ये Strategy बहुत personalised Strategy है जो मेरे लिए वर्क करी थी, I think तुम्हारे लिए भी वर्क करेगी। बहुत ही अच्छी Strategy, एक मैथमेटिकल Strategy है। प्लीज वीडियो को एंड तक देखना, तुम्हारे को ये Strategy पता लग जाएगी और अपने हिसाब से उसको थोड़ा सा कस्टमाइज कर लोगे तो अच्छे से इन तीनों चीजों को मैनेज कर पाओगे और अपनी जिंदगी में बहुत बढ़िया कर पाओगे। तो पसंद आए वीडियो तो प्लीज लाइक दबा देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को और शेयर कर देना वीडियो जिसको भी तुम्हें लगे जरूरत है, और एंड तक जरूर देखना, बहुत मजा आ जाएगा तुम्हें ये Strategy देखकर। तो चलते हैं और Strategy को डिस्कस करते हैं। And let me share my screen. So right, I think हमारी प्रॉब्लम है कि मैनेज करना है हमें College, जॉब, DSA और Development. पहले I think we need to figure out कि हमें आवर्स इन अ डे कितने मिलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें ये तो पता लगे कि हमारे को एक दिन में कितना टाइम मिलता है काम करने का। सबसे पहले इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, फिर जब हमें पता लग जाएगा इतना टाइम मिल रहा है, फिर उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है अमंग्स ऑल these, वो हमें अच्छे से आइडिया पता लग जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले बात करें टाइम टेबल टाइप का। तो ये बेसिकली मैं थोड़ा सा एक जनरलाइज टाइम टेबल कर रहा हूँ, तुम इसके हिसाब से थोड़ा सा रोटेट कर सकते हो, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। सो जनरली जब हमारा दिन स्टार्ट होता है तो 12 AM to 7 AM, so we generally sleep, right. अब तुम थोड़ा लेट सोते हो, जल्दी उठते हो, वो तुम्हारे ऊपर है, तुम उसको रोटेट कर लेना। बट मुझे लगता है जनरली इस टाइप से हम लोग कर रहे होते हैं। जो मैं रिकमेंड करूंगा, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैबिट तुम्हें डालनी होगी, which is कि 15 मिनट निकाल के ये सोचना होगा कि आज हमें क्या-क्या करना है। तो सुबह उठ के अगर तुम सबसे पहले यही कर लो ना, 7 AM to 7:15 AM, कि यार what we need to do today, कि हमें करना क्या है, वो कब करेंगे वो हम बाद में सोच लेंगे, बट आज हमें क्या करना है वो हमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सोचना, क्योंकि ये अगर हमने कर लिया तो हमारा काफी ज्यादा दिमाग सही हो जाता है। ठीक है, हमें पता लग जाता है कि आज हमें ये करना है। ठीक है, इसके बाद 7:15 टू मैं 7 PM एज्यूम कर रहा हूं तुम्हारे को टाइम नहीं मिलने वाला, तुम्हारा या तो College या ऑफिस, कुछ लोगों का जिम होगा, राइट, कुछ लोगों का ट्रैवलिंग में टाइम जाता होगा बहुत ज्यादा, तो इस टाइप पे हमारा टाइम निकल जाता होगा। और ये मैं कहीं ना कहीं वीकडे की बात कर रहा हूँ, वीकेंड की बात अलग से करेंगे, पहले मैं वीकडे की बात कर रहा हूँ। ठीक है, सो 7 बजे तक तो टाइम नहीं मिलने वाला, तो कोई बात नहीं, तुम्हें फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करना है, जो मर्जी करो। I think ये टाइम तुम्हारे साथ कुछ, कुछ नहीं कर सकते हम। बट इस टाइम के बाद अब जब तुम 7 PM to 9 PM आए, राइट, I think थोड़े थके आ रहे आओगे, कुछ College का कुछ काम होगा, मुझे लगता है इसके अंदर तुम्हें College या जॉब का कोई भी वर्क है राइट, कुछ भी पेंडिंग वर्क रह गया है या कुछ भी करना है, निपटाना है, रेस्ट करना है, कभी-कभी रेस्ट कर लो, जो भी तुम्हें करना है वो इस टाइम पे निपटा लो, ठीक है। अब जो 9 PM to 11 PM का टाइम है, ये तुम्हारा अपस्किलिंग का टाइम है, ये तुम्हारा अपस्किलिंग का टाइम है, इसको मिस आउट नहीं करना। इसमें ना तो हमें फोन यूज करना है, यहाँ हमारी कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए, अर्जेंट की बात अलग है, but we need to work on our skills with full focus, no distractions, ठीक है। ये 2 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है। और 12 बजे तो सोना था, तो 11 PM to 12 AM जो मैं बोलने वाला हूं वो एक एक्सटेंशन टाइम है। अब उसमें एक्सटेंशन में कभी तुम अपस्किलिंग में जैसे DSA की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, कुछ थोड़ी बहुत रह गई है उसमें निपटा लिया, या कभी-कभी कुछ College का काम रह गया तो उसमें निपटा लिया। कहीं ना कहीं ये 1 घंटा अब, आ, एक्सटेंशन है कि तुम्हें जो निपटाना है वो निपटाओ, तुम्हें सोशल मीडिया यूज करना है सोशल मीडिया यूज करो, बट ये एक्सटेंशन है, मुझे लगता है अपस्किलिंग में यूज करो। सो कहीं ना कहीं 2 to 3 hours on weekdays हम निकाल सकते हैं मैनेज करके अच्छे से। ये I think हमारा अच्छे से फॉर्मूला निकल रहा है, इसमें हम सब कुछ कर पा रहे हैं, सोशल मीडिया भी यूज कर पा रहे हैं, चिल भी मार पा रहे हैं, हम सब कुछ कर पा रहे हैं, राइट। अब मैं अगर बात करूं वीकेंड्स की, ठीक है, वीकडेज पे तो चलो हमारे को 2 से 3 घंटे मिले। अब अगर अपन बात करें कि वीकेंड्स पे कितना टाइम मिलता है, सो वीकेंड्स पे अगेन, अगेन अगर हम बात करें 12 AM to 9 AM most likely हम लोग सो रहे होंगे, राइट, ठीक है, थोड़ा सा एक, एक घंटा ज्यादा सो लो वीकेंड्स पे, that's fine. 9 AM to 9:15 AM मैं अगेन रिकमेंड करूंगा ये कर लो कि what we need to do today, what we need to do today, ये बहुत क्रिटिकल है, ठीक है। अगर हम वीकेंड्स पे 15 मिनट निकाल के सोच ले आज हमें क्या करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर उसके बाद 9:15 से 10 बजे तक, right, I think breakfast, fresh वगैरह जो भी तुम्हें होना है हो जाओ, ठीक है। I think 10 AM to 12 PM you can devote your time for upskilling. सुबह सुबह का टाइम मुझे लगता है काफी इंपॉर्टेंट होता है, 2 घंटे लगा के यहाँ पर अपस्किलिंग पे टाइम देंगे। अब हम वो डिस्कस करेंगे कि कहाँ DSA करना है, कहाँ Development करना है, वो बात की बात है, बट I think 2 घंटे हम सुबह सुबह निकाल सकते हैं। फिर 12 PM to 3 PM हम लोग चिल मार सकते हैं, कोई फाइट नहीं है, राइट। चिल मारने का मतलब है लंच कर लिया, राइट, हमें फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर लिया, हॉस्टल में रहते हो फैमिली से बात कर ली, जो भी तुम्हें करना है करो, फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड करो, राइट। मूवी देखनी है मूवी देखो, जो भी करना है करो, कोई नहीं छीनना तुमसे ये वाला टाइम, ठीक है। लेकिन इसके बाद जो 3 PM to 5 PM का टाइम है, उस टाइम पे अगेन थोड़ा सा अपस्किलिंग पे काम करो। दिन में 2 घंटे निकालो कि हम कहीं ना कहीं थोड़ी मेहनत करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सुबह भी टाइम निकालोगे, रात को भी टाइम निकालोगे, बट अगर दिन में 2 घंटे निकाल लोगे ना तो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि फिर हमें बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव डे लगने लगेगा, ठीक है। 3 PM to 5 PM थोड़ा अपस्किलिंग पे काम करो, फिर तुम 5 PM to 9 PM फिर से तुम चिल मार सकते हो, राइट। डिनर करो, तुम्हें मूवी देखनी है मूवी देखो, तुम्हें वेब सीरीज देखनी है वेब सीरीज देखो, कोई नहीं छीनना तुमसे, राइट। नेटफ्लिक्स करना है नेटफ्लिक्स करो, वेब सीरीज ही हो गई, जो भी करना है करो, कोई फाइट नहीं है, ठीक है। चिल मारना चिल मारो। बट अब इसके बाद जो 9 PM to 11 PM होगा ना, वो हमारा अपस्किलिंग का टाइम, ये हमें अपस्किलिंग करनी है, इसमें हमें बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। अपस्किलिंग में क्या करना है वो अपन डिस्कस करेंगे, but I think this is very critical. अगर हमने ये कर लिया तो अगेन 11 PM to 12 AM एक वो एक्सटेंशन है, कुछ काम रह गया है तो उसको निपटा लो, 1 घंटे का एक्सटेंशन हमें मिलना चाहिए। हमने काम अच्छे से करा है तो तुम चिल मारने के लिए 1 घंटा निकाल लो, जो भी तुम्हें करना है करो, ये 1 घंटा तुम्हारे पास है अकॉर्डिंग टू द टाइम जो तुमने अपस्किलिंग के लिए निकाला है, ठीक है। अगर अपस्किलिंग का सब कुछ अच्छे से हो गया तो दैट्स फाइन। तो इसके हिसाब से अगर हम बात करें तो 6 टू 7 आवर्स ऑन वीकेंड्स हमें टाइम मिल सकता है अगर हम अच्छे से निकालें, ठीक है। तो इसको अगर हम वीक वाइज कैलकुलेट करें, वीक में हमारे पास, मैं एज्यूम कर रहा हूं 2 आवर्स ऑन वीकडेज है, ठीक है, हमारे पास 6 आवर्स ऑन वीकेंड्स है, तो हमारे पास टोटल आवर्स कितने हो गए वीक में? टोटल हो गए 2 इंटू 5, 5 weekdays plus 6 into 2 weekends, which is around 22 hours. मैं कह रहा हूं 20 आवर्स इन अ वीक भी बहुत है। 20 आवर्स इन अ वीक अगर हमने अपस्किलिंग पे लगा लिया तो हमारे पास बहुत ज्यादा टाइम है। ये नंबर बहुत सही होता है कि 20 घंटे हम एक हफ्ते में अच्छे से अपस्किलिंग कर रहे हैं, that's a very good time we are devoting for us, और ये हमें डेफिनेटली बहुत अच्छा बनाने वाला है हमारी लाइफ, ठीक है। तो ये तो हमें निकालने पड़ेंगे। अब मैंने बहुत ही प्रैक्टिकल होके निकाले हैं घंटे, ये तुम्हें निकालने हैं। अब तुम्हें वीकडेज पे ज्यादा टाइम मिलता है, ज्यादा टाइम निकालो, ज्यादा घंटे लगाओगे तो जल्दी चीजें सॉल्व कर पाओगे, बट मुझे लगता है on an average 20 hours in a week is a good amount of time, जिसकी वजह से हम अपना काम पे ध्यान दे सकते हैं। अब हमारे को वीक में जब 20 आवर्स मिल रहे हैं, अब हमें मैनेज कैसे करना है? देखो College और ऑफिस का तो हमने टाइम ले लिया, वो तो जो भी है वो हमारा काम चलता रहेगा, उसको नहीं सोच रहा। हमें फोकस करना है DSA and development में।
ठीक है, एक चीज हमेशा याद रखनी है जो मैं हमेशा बोलता हूं कि लर्निंग के टाइम, लर्निंग के टाइम दोनों को एक साथ सीखना मत। लर्निंग के टाइम या तो dsa और Development, इन दोनों में से एक ही करना है, या तो ये या ये। ठीक है, जब लर्निंग हो गई, मतलब देखो तुम Development स्टार्ट कर चुके हो तो फिर अब dsa मत सीखो, Development को पूरा एंड टू एंड खत्म करो। dsa स्टार्ट कर चुके हो तो dsa पूरा एंड टू एंड खत्म करो, Development में भी दिमाग मत लगाओ। द सेकंड पॉइंट इज कि जब हम उसमें अच्छे हो रहे हैं, राइट, हमने लर्न कर लिया, लर्न का बात मैं बात करूंगा कि लर्न का मतलब क्या होता है, बट हमने लर्न कर लिया, बट हम उसमें अब अपस्किलिंग कर रहे हैं, मतलब हम थोड़ा बेटर हो रहे हैं। बेटर होने में तुम दोनों चीजें करोगे, dsa एंड Development, उस टाइम पे दोनों चीजें करना जरूरी है। ठीक है, तो ये हमें फॉर्मूला हमेशा याद रखना है, लर्निंग के टाइम हमें ध्यान दोनों में नहीं देना है। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं, मैं पहले dsa की बात करता हूं। हमारे पास 20 आवर्स इन अ वीक थे, ये हमारे पास डेफिनेटली थे। अब अगर हम कर रहे हैं कि लर्निंग dsa, हम dsa लर्न कर रहे हैं, अगर dsa लर्न करना है तो मैं क्या बोलता हूं हमेशा कि हमें 250 प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। ठीक है, इससे ज्यादा नहीं करना है, 250 problems is good enough for learning. अब अगर मैं एवरेज टाइम डिवोट करूं, हर प्रॉब्लम में हम कितना देंगे, कहीं ना कहीं एक घंटा मैक्सिमम दे सकते हैं, क्योंकि कोई हार्ड प्रॉब्लम होगी तो डेढ़ घंटा देंगे, इजी प्रॉब्लम होगी तो आधे घंटे में भी हो जाएगी, राइट। तो 250 प्रॉब्लम्स में अगर मैं एज्यूम करूं, वन प्रॉब्लम में हमारा क्या होता है कि वन आवर ईच प्रॉब्लम ले रहा है, तो 250 प्रॉब्लम्स हमें कितने देने, 250 आवर्स देने, ठीक है, 250 प्रॉब्लम्स के लिए 250 आवर्स देने, प्लस एक्स्ट्रा 250 आवर्स और ले लो, क्योंकि तुम कॉन्सेप्ट्स को भी समझोगे। ऑब्वियसली हम problem solving पे फोकस करेंगे, dsa को प्रॉब्लम वाइज ही करेंगे, बट लिंक लिस्ट क्या होता है तो शुरू में एक घंटा उसमें भी जाएगा समझने में, स्टैक क्या होता है एक घंटा उसमें भी जाएगा समझने में। तो 250 hours I assume another hours, ठीक है, थोड़ा ज्यादा ही है क्योंकि कुछ प्रॉब्लम में तुम्हें ज्यादा टाइम लगता है, तो that's good enough, but I think approximate 500 hours में हमारा dsa Complete हो जाना चाहिए। 500 hours is good enough time कि अगर हम केवल dsa कर रहे हैं तो हम अच्छे से इसको कर पाएंगे dsa लर्निंग में। तो 500 आवर्स हो गया, हमें पर वीक कितना dsa में देना होगा? देखो 500 आवर्स हमारे को टोटल देने dsa में, हम 20 आवर्स इन अ वीक दे पा रहे हैं, तो कितने वीक्स में हो जाएगा DSA? Weeks for DSA will be 500 divided by 20। क्या हुआ ये? 25 वीक्स। और 25 वीक्स अगर तुम दिमाग लगाओगे, एक महीने में 4 हफ्ते होते हैं, बट 3 दिन एक्स्ट्रा रह जाता है ना, तो अप्रोक्सीमेटली ये 6 मंथ्स है, जो कि मैं हमेशा बोलता हूं कि हम 6 मंथ्स में अगर हम dsa केवल कर रहे हैं बहुत अच्छे से, हम 6 मंथ्स में dsa बहुत अच्छे से बन जाएंगे। लर्निंग वाला पार्ट तो डेफिनेटली अच्छे से हो जाएगा।
हम लिंक लिस्ट की 20 प्रॉब्लम्स, एरेज की 20 प्रॉब्लम्स, स्ट्रिंग्स के 20 प्रॉब्लम्स कर रहे हैं। प्रोपियर्स पे भी तुम देखोगे dsa का एक 250 प्रॉब्लम्स का रोड मैप है, वो भी कर लोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। एंड मुझे लगता है this is good enough for learning DSA। And हमने देखा कि अगर हम केवल dsa लर्न कर रहे हैं तो 6 महीने में हम आराम से कंप्लीट कर सकते हैं, राइट, आराम से हो जाएगा। तो अगर हम अपनी जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं, हमेशा मैं बोलता हूँ हमेशा dsa स्टार्ट करो तो शुरू के 6 महीने dsa में बहुत आराम से हो जाता है। सिमिलरली फॉर लर्निंग Development, मैं इसकी मैथ्स में नहीं जाऊंगा, बट लर्निंग Development में भी मुझे लगता है लर्निंग डेव में भी कहीं ना कहीं हम अगर केवल लर्निंग डेव कर रहे हैं तो 6 मंथ्स में डेफिनेटली हो जाता है। इसको मैं डिस्ट्रीब्यूट ऐसे बता देता हूं, अगर तुम ढंग से शिद्दत से करोगे, हमें प्रोजेक्ट बेस्ड करनी है, ठीक है, हमारा कहीं ना कहीं फर्स्ट मंथ HTML slash CSS में जाता है, नेक्स्ट 1 मंथ हमारा जावास्क्रिप्ट स्लैश रिएक्ट में जाता है, और उसके बाद नेक्स्ट 1 मंथ हमारा फ्रंट एंड फाइनलाइजेशन में जाता है कि हम अच्छे से फ्रंट एंड सीख गए हैं, प्रोजेक्ट बेस्ड, राइट। तो ये तो हो गए हमारे शुरू के 3 महीने। अब नेक्स्ट 3 मंथ्स में क्या होता है कि भाई नेक्स्ट जो 1 मंथ होगा वो हमारा मोस्टली बैकएंड में जाता है, ठीक है। हम एक नोड जेएस के थ्रू प्रोजेक्ट बनाएंगे, हम बैकएंड को बहुत अच्छे से सीखते हैं। फिर नेक्स्ट 2 मंथ्स एक बैकएंड और फ्रंट एंड का combined project full fledged full stack project में जाता है, फुल स्टैक प्रोजेक्ट में जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमारा 6 मंथ्स में Development का काम भी हो जाता है। अगर हम ये फॉर्मूला मानते हुए चलें, तुम्हें देखना तुम्हारी प्रोपियर्स पे एक फुल स्टैक का रोड मैप है, मर्न स्टैक का रोड मैप है, उसको तुम अच्छे से फॉलो करोगे तो 6 मंथ्स में डेफिनेटली ये भी हो जाएगा और ये प्रोजेक्ट बेस्ड हो जाता है। तुम्हारा ये प्रोजेक्ट अगर बन गया, 2 से 3 महीने भी लगे तो दैट्स गुड इनफ, बट इसको बहुत अच्छे से टाइम दोगे तो बहुत अच्छे से कर पाओ, ठीक है। अब जो बात होती है एक लास्ट पॉइंट कि टुगेदर अगर हमें करना है, हमारे पास 20 आवर्स इन अ वीक है। मुझे लगता है dsa को अगर तुम एक पर्टिकुलर डे फिक्स कर दोगे, क्या कर दोगे पर्टिकुलर डे फिक्स, कि मैं संडे को अगर dsa करूंगा तो संडे के dsa के 6 घंटे हो गए और बाकी तुम 14 घंटे Development के दे दोगे, अपने प्रोजेक्ट को अच्छे से करते रहोगे तो कहीं ना कहीं काम हमारा कंप्लीट हो जाता है। तो 6 आवर्स ऑन वीकेंड वाला डे तुम dsa को दे दो और 14 आवर्स तुम डेव को दे दो। अब इसको 6 घंटे को तुम 3 डे ऑन वीकडेज भी निकाल सकते हो, वो तुम्हारी मर्जी है। 3 डेज ऑन वीकडेज वो तुम्हारी मर्जी है, तुम्हें किसी भी तरीके से dsa का टाइम निकालना है। बट ये फॉर्मूले से आई थिंक हमारी दोनों चीजें बहुत अच्छे से मैनेज हो जाती है। dsa जब लर्न कर चुके हो तो best way to manage is contest वगैरह देते रहो या टेस्ट वगैरह देते रहो, उससे तुम्हारी नई चीजें सीखते रहते हो और पुरानी चीजें भी रिवाइज होती रहती हैं। This is good enough time जिसकी वजह से हम अच्छे से dsa और डेव मैनेज कर पाएंगे। अगर तुम देखोगे बहुत प्रैक्टिकल तरीके से मैंने निकाला था कि 20 आवर्स इन अ वीक निकाल रहे हो। अब जो मैंने वीकेंड की बात करो कि संडे को बैठ के तुमने मान लो पूरा dsa पे फोकस कर लिया या सैटरडे को बैठ के पूरा dsa पे फोकस कर लिया, ये जो दो-दो घंटे हैं इनमें हमने dsa बहुत अच्छे से लगा लिया। ये अगर हम शेड्यूल फॉलो करेंगे तो मुझे लगता है हमारा dsa और डेव दोनों चीजें बहुत अच्छे से मैनेज हो जाएंगी और हमें प्रॉब्लम नहीं होने वाली। कुछ और इश्यू हो, कुछ और चीजें ठीक करनी हो तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना। मुझे लगता है मैंने एक बहुत ही अच्छी सी strategy बता दी है तुम्हें कि, कि तुम्हें कैसे मैनेज करने हैं अपने नंबर ऑफ आवर्स। एक प्रूवन strategy के थ्रू बताया कि 6 महीने में हम dsa कैसे अच्छे से कर सकते हैं। कुछ इशू हो let me in the comments. पसंद आई हो strategy तो प्लीज लाइक करना, और अगर तुम ये strategy फॉलो करने वाले हो तो मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में बताना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Okay, good luck.